आज हम ट्राई करने वाले हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसे पीओपी भी बोला जाता है। एकदम वाइट कलर में है और ये लगभग हाफ के जी की है। आज हम इससे बनाने जा रहे हैं टी लाइट कैंडल का होल्डर। ये ये वाली पीओपी मैंने ला जार्डन कंपनी से मंगवाई थी, जो कि बहुत ही कम कॉस्ट में मिली है और आप भी इसको आसानी से ले सकते हैं। जैसे ही मैंने पीओपी ली, उसके बाद मैंने थोड़ा वाटर ऐड कर दिया है। वाटर ऐड करने के बाद इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको भी ये प्लास्टर ऑफ पेरिस क्ले या रेजिन किट कुछ भी मंगवाना है ना, तो आप इनकी वेबसाइट पे विज़िट कर सकते हैं ला जार्डन डॉट कॉम से। उस पर अगर आप कुछ भी प्रोडक्ट मंगवाते हैं तो आप मेरा कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं पीजे mind, इससे आपको नाइन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अब मैंने इसको देखिए, इस पेस्ट को एक पेपर कप में रख दिया है और दूसरे पेपर कप से उसको दबा दिया है, जिससे एक शेप आ जाए। अब हम इसको ड्राई होने देंगे। मैं, मैंने इसको ओवरनाइट रख दिया था। उसके बाद आप आसानी से इसको निकाल लेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट में बताना आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती है और आपको किस टाइप के टॉपिक्स आगे चाहिए हैं। अब हम इसे सैंड पेपर से धीरे धीरे रब कर लेंगे, जिससे बहुत ही स्मूथ हो जाए। देखिए, इसके बाद हमें एक फेविकॉल की लेयर लगानी है, जिससे हाँ हम लोग हंड्रेड के यानी वन लाख सब्सक्राइबर के बहुत करीब है, तो प्लीज़ मेरी हेल्प करिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके।
और
अब देखिए, जो हमने इस पर फेविकॉल लगा दिया था, उसके बाद ये ड्राई हो चुका है। उसके बाद हमें अब कोई सा भी कलर कर देना है। मैं इसको पिंक कलर का कर रहा हूँ, कलर का कर सकते हैं।
आप इसको किसी भी
कलर करने के बाद ये बहुत ही अच्छा लगेगा और एक इसमें आपकी टी लाइट कैंडल भी बहुत प्यारी लगेगी। ला जार्डन कंपनी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जिससे मैंने पीओपी मंगवाई है। देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। हमने इस एकदम अच्छे से इसमें फिट भी आ चुका है। आप इसे कहीं भी रख सकते हैं, किसी भी कॉर्नर पे, तो ये बहुत ही प्यारा लगेगा।
आप।
कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये diy कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।